Welcome to Garud institute of excellent education. आज सीखना है quadrilateral. पहले तो quadrilateral का मीनिंग समझ लेते हैं हम लोग। देखो, quadrilateral, क्वाड, ये जो वर्ड है क्वाड, ये आपको बहुत फेमिलियर है पर आप जानते नहीं हो। आखिर तक वीडियो देखना, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। देखना अभी तुम पबजी खेलते हो, पबजी पबजी खेलते हो, फ्री फायर खेलते हो, तुम क्या बोलते हो चार जन को? स्क्वाड, बराबर स्क्वाड बोलते हो। अब मैं तुमको असली में बताता हूँ ये स्क्वाड का मतलब होता क्या है, क्यों इसमें चार ही जन रहते हैं, उसका मतलब भी बताता हूँ मैं। ये जो क्वाड है इसका मतलब होता है चार, और ये जो एस होता है इसका मतलब होता है सोल्जर। ओके, सोल्जर। तो तुम जब भी खेलते हो उसके हाथ में गन रहती है, आपको करना क्या पड़ता है, दूसरों को ख़त्म करना है। तो बेसिकली वो सोल्जर का काम निभा रहा है, बराबर, इसलिए स्क्वाड बोला जाता है। चार सोल्जर्स की टीम यानी स्क्वाड। तो वहाँ पर भी क्वाड का मतलब फोर होता है, ये तो तुम जानते हो। तो यहाँ पर ऐसे याद रखना, क्वाड का मतलब होता है फोर और रिलेटरल, लेटरल, लेटरल का मतलब क्या होता है? क्वाड का मतलब तो समझ में आ गया, चार होता है। लेटरल का मतलब होता है क्लोज्ड सिस्टम। क्लोज्ड सिस्टम यानी क्लोज्ड डायग्राम। क्या होता है? क्लोज्ड डायग्राम, क्लोज्ड डायग्राम। अब ये पूरा quadrilateral, quadrilateral क्या कहलाता है? अभी देखो मैं कोई भी एक शेप बना देता हूँ। हम्म, चलो नाम देते हैं इसको ए, इसको बी, इसको सी और इसको डी। बताओ ये quadrilateral है क्या? जी हाँ, ये quadrilateral है। कैसे? अब देखो मैंने क्या बोला, quadrilateral यानी चार। पहले तो देखो इस पे चार साइड है क्या, एक ए बी एक साइड हो गई, बी सी एक साइड हो गई, सी डी एक साइड हो गई और ए डी एक साइड हो गई, बराबर बराबर बोल रहा हूँ, ओके। अब लेटरल का मतलब मैंने क्या बोला, क्लोज्ड डायग्राम। इसमें देखो एक पॉइंट है, बराबर, एक पॉइंट पे आके सब मिल रहे, एक क्लोज्ड डायग्राम दिख रहा है आपको। अगर मैं वही कुछ ऐसा बना देता, क्या ये क्लोज्ड है? तो ये क्या quadrilateral कहलाएगा? नहीं कहलाएगा। क्यों? क्योंकि ये क्लोज्ड नहीं है। इसमें चार साइड्स ज़रूर है पर ये क्लोज्ड नहीं है। तो quadrilateral आई होप समझ गए होंगे। अब quadrilateral का जनरल डेफिनेशन, quadrilateral, ओके। अब quadrilateral देखो, any Closed diagram, closed diagram which has four sides is called quadrilateral. Okay, समझ गए क्या होता है quadrilateral? ये हो गया इसका बेसिक डेफिनेशन। अब quadrilateral मालूम पड़ गया, चार साइड्स है, चार कोने यार, हम्म, जैसे काइट होता है। अब quadrilateral के भी बहुत सारे टाइप है। ओके, अब ये quadrilateral के, quadrilateral, quadrilateral के बहुत से टाइप है। जैसे आप जो बेसिक जानते हो वो है रेक्टेंगल। रेक्टेंगल जानते हो? जी हाँ, ये वाला, यही वाला बचपन वाला जो जानते हो आप। फिर होता है स्क्वायर, जो भी जानते रहोगे स्क्वायर। हम्म, उसके बाद रोम्बस, एक होता है रोम्बस। रोम्बस, रोम्बस कुछ ऐसा काइट शेप होता है। काइट देखा है आपने? काइट, काइट पतंग, जी हाँ। और एक होता है जिसे बोला जाता है पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम ये भी कुछ कुछ रेक्टेंगल जैसा ही दिखता है, पर इसकी प्रॉपर्टीज़ की हम बात करेंगे आगे। ओके, अब पैरेललोग्राम एक और होता है, एक और लो ला दिया यहाँ पर, ये होता है ट्रपेजियम। ट्रपेजियम ये कुछ ऐसा दिखता है, ऐसा कुछ, ये ट्रपेजियम। अब हम आगे क्या करने वाले हैं, इन सबको, ये पूरा लेसन, एक बात बता दो आपको, ये जो पूरा लेसन है quadrilateral आपका नाइन्थ स्टैंडर्ड का, ये पूरा इन पांचों के इर-, इर्द, इर्द गिर्द घूमेगा, यानी रेक्टेंगल, स्क्वायर, रोम्बस, पैरेललोग्राम और ट्रपेजियम। यही जो पांच है, आज हम इसके प्रॉपर्टीज डिस्कस करेंगे। अ, इंट्रोडक्शन लेक्चर है, तो इसके आगे का जो प्रैक्टिस सेट होंगे वो आते जाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना क्योंकि सीरीज़ चालू है। और आई बटन पे देखो, आई बटन आ रहा है, ओके, वहाँ पर मैंने polynomials का लिंक दिया हुआ है। polynomials में पूरा सिखा चुका हूँ और डिस्क्रिप्शन में मैं जितने लेसन सिखा चुका हूँ उसके सब सारे लिंक है, जाके पढ़ाई करो। ओके, चलो देखो अभी इतना कॉपी कर लो अगर करना है तो किसी को। और वो स्क्वाड वाला हमेशा याद रखना, बहुत काम आएगा। चलो मिटाया जाए, आई होप कर लिया होगा कॉपी, अपने स्टाइल में मिटाया जाते हैं। चलो चलो अब आगे का प्लान जान लो। ओके, प्लान देखो, quadrilateral अपन ने डिस्कस किया, पांच टाइप के हैं, रेक्टेंगल, स्क्वायर, रोम्बस, पैरेललोग्राम और ट्रेपेजियम। अब देखो सब में क्या करना है, एंगल्स डिस्कस करना है सबके, डायगोनल्स डिस्कस करना है, साइड्स डिस्कस करना है, ये सब प्रॉपर्टीज भी हो जाएंगे तुम्हारे इसमें। अब देखो ध्यान से देखो, पहला एंगल्स। अब रेक्टेंगल है ये, तो रेक्टेंगल के आपको मालूम है सारे एंगल्स 90 डिग्री होते हैं। हाँ, all angles, all angles are 90 degree, मतलब सेम होंगे, बराबर कि नहीं। ऑल एंगल्स आर 90 डिग्री और सेम होंगे सारे एंगल्स। अब डायगोनल्स देखो, जो डायगोनल्स है वो देखो, डायगोनल्स सेम होंगे इसके, दोनों भी डायगोनल सेम होंगे। सेम या कॉन्ग्रुएंट वर्ड यूज़ कर सकते हो, क्या यूज़ कर सकते हो, कॉन्ग्रुएंट। ओके, अब ये जो साइड्स है, साइड्स में क्या रेक्टेंगल है तो क्या opposite sides, opposite sides, opposite sides are equal, समझे? ये हो गए प्रॉपर्टीज के। अब आओ स्क्वायर पे, स्क्वायर का भी सेम हाल है, एंगल्स जो है वो 90 डिग्री होंगे, 90 डिग्री मतलब सेम होंगे। ओके, 90 डिग्री मतलब सेम होंगे। मेरे साथ नोट्स बनाओ, फ़ायदे में रहोगे। देखो रेक्टेंगल का देख लो एक बार, पॉज कर लो वीडियो को एक बार, रेक्ट मेरे साथ नोट्स बनाओ क्योंकि मैं शॉर्ट फॉर्म में लिखने वाला हूँ, मेरे को जगह नहीं है। 90 डिग्री एंगल्स मतलब, मतलब स्क्वायर के एंगल्स हर एक 90 डिग्री होते हैं और सेम होते हैं। ये एस का मतलब है सेम, नोट कर लो, एस का मतलब है सेम। अब डायगोनल्स पे आते हैं, डायगोनल्स पे आते हैं। डायगोनल्स जो होते हैं वो परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट करते हैं। क्या करते हैं? परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होते हैं। ओ साइड साइड्स, दो मिनट मैगी बनाने के बहाने मत चला जाना, दो मिनट बोला तो। ओके चलो साइड्स की बात कर लेते हैं पहले। साइड्स तो क्या आपको मालूम ही है, सेम होते हैं सब साइड्स। हम्म, और जो, अ, सेम साइड्स होते हैं। यहाँ पर देखो एक और साइड में मिसिंग, नहीं नहीं ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल कर दिया ना अपन ने। हम्म, यहाँ पर साइड्स पे देखो साइड सेम होते हैं सारे स्क्वायर के। अब डायगोनल्स जो होते हैं वो बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को, बाइसेक्ट यानी आधा आधा करते हैं, यानी ये जो डायगोनल है, ये वाला डायगोनल है, ये वाला, ये वाला और ये वाला जो डायगोनल है, ये दोनों को हाफ में डिवाइड कर रहा है। ये जो पॉइंट है समझ लेते हैं, ये पॉइंट ओ है, तो ये जो ओ पॉइंट है वो आधा आधा डिवाइड कर रहा है दोनों डायगोनल्स को। ओके, अभी सम्स करेंगे तो उसमें ज़्यादा समझेगा बहुत अच्छे से। अभी के लिए इतना याद रखना कि डायगोनल्स बाइसेक्ट ईच अदर, तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होते हैं, perpendicular bisector, okay, perpendicular bisector होते हैं। और एक बात, ये जो डायगोनल्स होते हैं ये एंगल्स को बाइसेक्ट करते हैं, समझ रहे हो? ये जो एंगल्स है, समझो ये एंगल ए है, तो ये एंगल को आधा आधा कर देंगे, बाइसेक्ट कर देंगे हम, बाइसेक्ट कर देंगे मतलब क्या कर देंगे, आधा आधा कर देंगे, 90 डिग्री यानी उधर 45 और इधर 45, समझ रहे हो? एंगल्स को बाय, अ, ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो गया, एंगल्स, एंगल्स को क्या, bisected by, bisected by diagonals, okay, bisected by diagonals. अब रेक्टेंगल, अ, सॉरी इस पे रोम्बस पे आ जाओ। रोम्बस पे देखो, रोम्बस पे जो एंगल्स होंगे वो सारे डिफरेंट होंगे, ज़रूरी नहीं है पर हो सकते हैं, ज़्यादातर केसेस में डिफरेंट होते हैं। ओके, एंगल्स क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं। अब साइड्स पे आ जाते हैं। साइड्स जो होते हैं रोम्बस के, क्या आप बता सकते हो? जी हाँ, साइड्स जो होते हैं वो सेम होते हैं रोम्बस के, बिल्कुल स्क्वायर के तरह, स्क्वायर के तरह साइड्स सेम होते हैं सारे। ओके, अब जो डायगोनल है, ये डायगोनल्स वाली प्रॉपर्टी बड़ी खतरनाक है, याद रखना इसको। इसमें भी सेम है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर माने एक और बार बता रहा हूँ, जो डायगोनल को आधा आधा पार्ट में डिवाइड करे, आधे आधे पार्ट में डिवाइड करे, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। अब ये भी अपने एंगल को क्या करता है, bisect, bisect angle by diagonal, okay, bisect angle by diagonal, यानी क्या, ये जो एंगल होता है वो डायगोनल से बाइसेक्ट हो जाता है, वापस आधा आधा हो जाता है। और यहाँ पर स्क्वायर में और रोम्बस में फ़र्क क्या है कि स्क्वायर में एंगल जो होता है वो 90 डिग्री होता है, और जो रोम्बस है अपना, रोम्बस भैया को 90 डिग्री पसंद नहीं, ज़रूरी नहीं कि यहाँ पर 90 डिग्री ही हो, कुछ अलग हो सकता है, तो अलग होने के बावजूद वो आधा आधा कर देगा। कौन? बाई अपना ये क्या बोलते हैं अपना डायगोनल। आ जाओ, जंप कर लो पैरेललोग्राम पे। पैरेललोग्राम सबसे बढ़िया और सबसे ज़्यादा खास। अब क्यों वो आपको आगे मालूम पड़ेगा क्यों। एंगल्स जो है, सारे एंगल्स की एक प्रॉपर्टी होती है। देखो इसमें ये पैरेललोग्राम में एंगल्स की एक प्रॉपर्टी होती है, वो तुम यहाँ पर भी, यहाँ पर भी ऑब्जर्व कर सकते हो रेक्टेंगल में और स्क्वायर में, कि एडजेसेंट एंगल जो होते हैं, adjacent angles, adjacent angles are, adjacent angles are supplementary, supplementary बोल दो या सप्लीमेंट्री बोल दो या 180 बोल दो, 180 डिग्री सप्लीमेंट्री। अब एडजेसेंट एंगल्स, ये जो एडजेसेंट एंगल वर्ड लिखा है मैंने, इसका मतलब क्या है? एडजेसेंट एंगल का ये मतलब है कि आजू बाजू वाले एंगल, जैसे ये अभी मैंने यहाँ पर नाम दे दिया, समझो ए बी सी और डी, तो एंगल ए और एंगल डी ये दोनों एंगल मिला के 180 होंगे। एंगल डी और एंगल सी ये दोनों मिला के 180 होंगे। एंगल बी और एंगल सी दोनों मिला के 180 होंगे। समझे एंगल्स का क्या फंडा है? अब साइड्स पे आ जाओ। साइड्स सेम टू सेम अपना रेक्टेंगल जैसे क्या होता है, opposite sides, opposite sides are, opposite sides are क्या बराबर equal. Okay, opposite sides are equal. अब इक्वल या कॉन्ग्रुएंट दोनों लिख सकते हो, इक्वल या कॉन्ग्रुएंट। अब डायगोनल्स, इसके भी डायगोनल्स, अब देखो ये डायगोनल्स सिर्फ बाइसेक्ट करते हैं, समझ रहे हो? ये जो, ये जो डायगोनल्स है दोनों के पैरेललोग्राम के, ये सिर्फ बाइसेक्ट करते हैं, ना कि 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करते हैं। यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी दो, दो जगह पे बाइसेक्ट कर रहे थे, यहाँ पर 90 डिग्री पे, यहाँ पर भी 90 डिग्री पे, पर वहाँ पर 90 डिग्री पे बाइसेक्ट नहीं कर रहे, पर बाइसेक्ट ज़रूर कर रहे हैं, 90 डिग्री पे नहीं कर रहे पर कर रहे। ओके, एंगल, अ, बाइसेक्टर लिख दो सिर्फ, bisect the, bisect the diagonal. Okay, bisect the diagonals. अब समझा? अब ट्रपेजियम पे लास्ट वाले पे आ जाओ। अब ट्रपेजियम के साइड सिर्फ अपने को याद में रखना है। साइड्स क्या बोल रहा है कि इसके सिर्फ दो sides, two sides are only two sides are parallel, only any two sides, any two sides are parallel. Okay, any two sides are parallel. अब ये पैरेलल वाला मुद्दा सब में लागू होता है। जैसे एक मैं बता दे रहा हूँ आपको, अब रेक्टेंगल है, जाहिर सी बात है कि उसके दोनों पेयर ऑफ लाइंस, यानी क्या एक और पॉइंट ऐड कर सकते हो, two pairs of lines are parallel. Parallel लिख लो मेरे साथ, मैंने बोला है मेरे साथ नोट्स बनाओ, फायदे में रहोगे। स्क्वायर, स्क्वायर में भी सेम पॉइंट है। क्या सेम पॉइंट है? Two pairs इसका मतलब क्या होता है? Same as this copied, same two pairs of lines are parallel. Pairs यानी जोड़ी, दोनों की जोड़ी। यहाँ पर दोनों की जोड़ी पैरेलल है, यहाँ पर दोनों की जोड़ी पैरेलल है। कितने जोड़ी हुई? ये एक जोड़ी और ये एक जोड़ी, दो जोड़ी हुआ, टू पेयर्स ऑफ लाइंस। अब यहाँ पर भी देखो, ये दो, ये एक जोड़ी, ये एक जोड़ी, कितने हुए? टू पेयर्स ऑफ लाइंस। यहाँ पर देखो दो जोड़ी दिख रहा है, ऐसा वाला और ऐसा वाला, दो जोड़ी, वो यहाँ पर भी लागू होगा। Two pairs of lines, two pairs of lines are parallel. यहाँ पर पैरेललोग्राम में, हम्म, पैरेललोग्राम में भी होगा, वही लिखना है आपको। ओके, ये याद रखना है। ट्रेपेजियम में सिर्फ वो पैरेलल वाला किस्सा अलग है, वो अलग बंदा है, इसलिए उसको देखो मैंने चार्ट में भी अलग बनाया है उसको। क्यों अलग बनाया है? इसके कुछ खास नियम होते हैं जो सिर्फ उसी पे लागू होते हैं, बाकी किसी पर नहीं। अब एक मज़े की बात बताता हूँ तुमको। ये तुमने जो तीन फिगर देखे ना, तीनों फिगर, तीनों फिगर की प्रॉपर्टी तुमको पैरेललोग्राम में मिल जाएगी। यानी पैरेललोग्राम, ये हर एक चीज़ पैरेललोग्राम है। एक रेक्टेंगल भी एक टाइप का पैरेललोग्राम है, स्क्वायर भी एक टाइप का पैरेललोग्राम है, रोम्बस भी एक टाइप का पैरेललोग्राम है। अब कहने की बात क्या है, हर रेक्टेंगल पैरेललोग्राम हो सकता है, पर हर पैरेललोग्राम रेक्टेंगल नहीं हो सकता। समझ रहे हो? थोड़ा कंफ्यूजिंग है पर समझ जाओगे। हर स्क्वायर रोम्बस हो सकता है, पर हर रोम्बस स्क्वायर नहीं हो सकता, क्योंकि स्क्वायर होने के लिए एक स्पेशल गुण चाहिए। जैसे कोई भी अगर तुमको टॉपर बनना है, मेहनत करनी पड़ती है, कुछ उसमें अलग रहेगा, कुछ स्पेशल रहेगा, इसलिए वो दुनिया से हटकर कुछ कर रहा है, बराबर है कि नहीं? तो वैसे ही ये जो स्क्वायर है, इसके पास एक गुण है, इसके पास एक खास चीज़ है। क्या है वो खास चीज़? 90 डिग्री वाले एंगल्स, जो रोम्बस के पास नहीं है। वही सेम किस्सा है पैरेललोग्राम का भी। पैरेललोग्राम के पास अलग-अलग एंगल्स है। अब वो 90 और 90 हो सकते हैं, फिर 80 और 100 हो सकते हैं, दोनों मिला के 180 होंगे, ये तो जानता है, हर कोई जानता है। पर लोचा कहाँ पर है? रेक्टेंगल में 90 डिग्री है, यहाँ पर 90 डिग्री नहीं है। प्रॉब्लम ये है। यहाँ पर, यहाँ पर तो भाई डिग्री का कोई सवाल ही नहीं है, दोनों पैरेलल है, ये कितना भी हो सकता है। अब ये मुझे भी नहीं मालूम कितना होता है, मुझे भी नहीं मालूम, सिर्फ किसी भी मैथमेटिशियन को भी नहीं मालूम रहेगा कितना होता है, क्योंकि वो कैलकुलेट किया जाता है। कुछ इंस्ट्रूमेंट्स रहते हैं, जैसे प्रोटेक्टर हो गया, प्रोटेक्टर से तुम मापते हो ये बुक पे। जैसे बड़े-बड़े जब भी कंस्ट्रक्शन साइट्स होते हैं या फिर, अ, कोई बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं, मेगा प्रोजेक्ट्स, गवर्नमेंट्स के बोलो, प्राइवेट्स बोलो, तो जो कभी ऐसा शेप बनाने का, अ, अगर टाइम आया उन पे, तो वो लोग क्या करते रहेंगे, गणित लगाते, मैथ्स लगाते। तुम बोलते हो ना कहाँ पर एप्लीकेशन है, यही सब चीज़ में एप्लीकेशन है, समझे? चलो एक बार देख लो, समझ गया तो देख लो, कॉपी कर लो पूरा चार्ट और चार्ट लो, ये चार्ट बहुत काम का है। ओके चलो समझ गया, आई होप समझ गया होगा। ओके चलो वापस एक बार अपने स्टाइल में हो जाए। चलो अब देख लेते, ये हो गया। यहाँ तक अगर वीडियो देख रहे हो तो क्या करना है आपको, एक काम करना है, लाइक शेयर और सब्सक्राइब, और कमेंट करना तुम्हारा डाउट, तुम्हारा हक है वो, कमेंट बॉक्स तुम्हारे लिए है। मैं कोशिश करूँगा कि तुम्हारा आंसर जल्द से जल्द तुमको मिल जाए। ओके चलो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना, और आई टिप पे जाके प्लेलिस्ट देखना, डिस्क्रिप्शन में भी, भी बहुत सारे लिंक दिया हो, जाके ज़रूर देखना, बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। ओके चलो मिलते हैं इसके अगले पार्ट में।